सब्सक्राइब करें न्यू क्रिटी बुटिक चैनल को और बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आप हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन पा सकें नमश्कर दोस्तो न्यू क्रिटी बुटिक में आपका स्वागत हैं दोस्तो आज हम बताएंगे आपको पैंट पलाजो में एक बहुत ही सुन्दर डिजाइन बनाने का सिंपल सा तरीका मैं सबसे पहले आपको फैबरिक के बारे में बताना चाहूंगा यहाँ पे मैंने पैंट पलाजो कटिंग किया हुआ है जिसके एक पहुचे में हम यहाँ पे बहुत सुन्दर डिजाइन बनाएंगे और डिजाइन बनाने के लिए कि डिजाइन कटिंग करने के लिए मैंने बुक्रम का पीज लिए हुआ है जिसking चोड़ाई होगी 7 इंच की और लंबाई होगी यहाँ पेश की साथ रेुस की साथ का हमने एक पीज पूइस इस परकाड से और के रहिए मैंने यहां पर an लेश लिए लगाकर में बहुती सुंदार को महीं दीलेगे और इस दीले में कट बीड़ अलेगा है के तो इस त्राइख के हमारा यह सम्वान होगा जिसे हम जांगे दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना गया हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर वीडियो अपडेट मिलती रहे तो सबसे पहले हम जो हमारा भुकरम का पीस है इसको इस तरीके से जो फोल्ड किया हुआ है हमने इस वे से कटिंग करते हैं कटिंग हम इस प्रकार करते हैं यहां पे एक कट रखते हैं कि साड़े तीन इंच का यहां पे तक्रीवन साड़े तीन से पुने चार इंच का निसान लगाएंगे और इस निसान को हल्किसी पत्ती की सेव डाल देंगे इस प्रकार की इस परकार की यहां पर हमने ये शेप डाल देनी है इसके बाद हमने एक इंच पर बाहर की साइड निसान लगाना है इस परकार इस निसानों को भी हम एक दूसरे से इसी तरीके से मिला लेते हैं अब जीतना मैंने एक इंच पर यहां पर निसान लगाया है बाहर की साइड एक निसान लगाएंगे ये भी हम एक इंच पर रखेंगे इस परकार के हमने यहां पर यह निसान कम्प्लीट कर लिए हैं अब हम इनके उपर कटिंग करेंगे सबसे पहले जो हमारा छोटे वाला निसान है इसमें कटिंग करेंगे अब हम बाहर वाले निसान पर कटिंग करेंगे और अब जो हमारा लास्ट वाला निसान है उसके उपर कटिंग करेंगे जो बाहर की साइड हमारा बुक्रम का पीस बचता है आदा से पोना इंच मार्जन छोड़ते वे उसमें भी हम कटिंग कर लेते हैं दोस्तों यह हमारा बाहर वाला पीस हो गया यह फिर इसके अंदर वाला फिर इसके अंदर यह आएगा और फिर इसके अंदर यह वाला पीस जो हमने यह लगाना नहीं है यहां पर कट रहेगा इस तरीके से हमारा यह यहां पर यह बनेगा सभी जंगहां यहां पर लेश लगाएंगे पट्टी के दोनों साइड भी से लगाएंगे तो दोस्तों कटिंग हमारी हो गई है अब इन पीसों को हम कपड़े के उपर पेस्ट कर लेते हैं इनको कपड़े के उपर चिपका लेते हैं क्योंकि जो मैंने बुखरम यूज करी है यहां पर यह पेस्टिंग वाली की है जिसपर एक साइड फ्यूल लगा होता है और एक सबीट रखें और प्रेस से जैसे यह उखड़ा होता है इस पर हम जब प्रेस करेंगे यहां पर तो यह पेस्ट हो जाएगा कि सबीपीसों को इसी तरीके से हम पेस्ट कर लिते हैं कि यह देखो यह चिपक गया है हमारा कपड़े के ऊपर है और इस पट्टी को हम हम पेस्ट करेंगे अब हमने यहां पर बाहर की साइड तक्रिवान एक-एक पुना-पुना इंच का मार्जन छोड़ते विए कटिंग कर लेनी है सभी पीस होगी इस परकार इतना मार्जन छोड़ना है और कटिंग कर लेनी है जैसे मैंने यह cutting की है बाकी दोनों पीसों की भी हम इसी परकार cutting करेंगे कि यहां पर दोस्तों cutting हमारी complete हो गई है अब मैं आपको stitching बताऊंगा कि यहां पर दोस्तों हम अब stitching करेंगे stitching के लिए जो यह वाली पटी है हमारी यह सबसे लाश्ट में लगेगी तो इसको हम एक साइड हटा देते हैं और यहाँ पर हमें यह तीन पीस हैं एक सबसे बड़ा, फिर छोटा, फिर सबसे छोटा यह दो पीस जो छोटे वाले पीस हैं यह हमें अंदर की साइड से तियार करने हैं इस परकार यहां पे नीचे की साइड कपडा रखते हुए इधर से लाई लगाते हैं और जो बाहर वाला पीस है यह हमने जो कम चोड़ाई वाला कटिंग किया है इसकी एक इन चोड़ाई की पट्टी नहीं है यह बाहर वाला पीस हुआ नुआ है कि अब बार की साइड हमने जो एक्ष्ट्रा कपड़ा था उसको फोल्ड कर लिया है अब पीस जो है हमारा इस परकार का यह तियार आता है कि अब हमें यह वाला पीस अटेज्च करना है सबसे पहले पैंट पलाजों की मोरी में यहां पर हम क्या करेंगे जो एक्ष्ट्रा मोरी का मार्जन होता है उसको कट कर देते हैं इस परकार और दोनों फीसों का हम सेंटर पॉइंट बनाएंगे यह हमें इस तरीके से अटेज्च करना है जैसे हम गला पलटते हैं ऐसे सीधी साइड उपर की साइड रखेंगे और यहां पर भी हम सेंटर पॉइंट बनाते है इस परकार रखेंगे और वुकरम के साथ साथ सिलाई लगाएंगे सिलाई से हमने ही अटेच्च कर दिया है अब यहां पर हम इसका एक पैर का मार्जन छोड़ते वे इस परकार से कटिंग कर लेते हैं सिलाई गनेज दीक तक कट लगाएंगे कोने में और जहां पर गोलाई आएगी वहां पर भी हम इस परकार का कट लगाएंगे अब हम इसको अंदर की साइड इस तरीके से फोल्ड कर लेते हैं तो यहां पर हमारा इस परकार की सेव आ जाएगी नीचे मोरी की यह वारी इसको हम प्रेस से जब सैट करेंगे अच्छे से तो यह बैठ जाएगा आप इस पर सिलाई से भी अटेच कर सकते हो मैं प्रेस से इसलिए अटेच करूंगा ताकि इसमें हमें लेस लगाने में दिक्कत ना आए अब हमें हमारे पास दो पीस बचते हैं इनको करेंगे हम अंदर की साइड से तयार क्योंकि जब हमारे पीस ऐसे आएंगे तो यहां पर भी हमारी लेस आएगी और इस साइड भी हमारी लेस आएगी तो इनको हम अंदर की साइड से तयार कर लेते हैं कि यहां पर भी हम नीचे की साइड कपड़ा रखेंगे इस परकार से और अंदर की साइड से त्यार करना है तो अंदर की साइड हम यहां पर सिलाई लगाएंगे कि इसी परकार जो सबसे चोटा पीस होगा हमारा कि दोनों पीसों में अंदर की साइड से कट लगाएंगे एक पैर का मार्जन छोड़ते वे जहां पर नोक आएगी महां पर हम नोक की निजदीक तक कट लगाएंगे और जहां पर गोल आएगी महां पर इस परकार के कट लगाएंगे हलके हलके अब हम इस कपड़े को इस तरीके से बीच से पलटते हुए सीदी साइड जो होगी हमारी ये रहेगी इसलिए हम क्या अगरे में जहां तक हमारी बुकरम होती है हमापे हम सिलाई लगा लेते हैं बुकरम के साथ-साथ ये बुकरम आपको नजरा जाएगी उपर सेगी बार की साइड का एक्स्ट्रा जो मार्जन होगा उसको कट करेंगे जैसे मैंने ये पीस त्यार किया है सेम इसी तरीके से ये पीस भी त्यार कर लेते हैं यहां पर दोस्तों दोनों पीस हमने इस परकार से त्यार कर लिए हैं अब मैं आपको इनको रखके दिखाऊंगा शाब से छोटा पीस हमारा निचे की साइड आएक फिर आएका इससे बढ़ा यह वाला यह आएगा इस तरीके से और फिर इसके उपर हम यहां पर त्यार किया है हमने पहुंचे वाला यह आएगा इस प्रकार से ऐसे हमारी यह डिजाइनिंग त्यार होगी और इन्हों सभी जगह हमने यहाँ पे लेस लगानी है आप लेस की जगह पाइपिन भी लगा सकते हो पट्टी भी लगा सकते हो आपकी इच्छ है तो यहाँ पे अब हम एक एक करके यह लेस त्यार करते हैं हमें सबसे पहले एक पीस कोई भी लेना है उसमें यहाँ पे लेस लगाएंगे नीचे की साइड से इस परकार रखते वे हम सिलाई लगाएंगे डपड़ा दिने लो म्यायस दो अपड़ा शोबने लोगा लो डग़ा है कर दो कर दो कि अ चार को आदा गया दो तो कर दो भूला हुआ है क्वाई परक्प दोस्तों वमनें यहां पर एक कटमें लेश कम्प्रेट कर लिए यह लगाने का मैं आपको शिंपल सा तरीका बताऊंगा आपने पहले मैंने यह Double Foot यूज किया हुआ था फिर यह मैंने Change कर दिया है change करके मैंने यहाँ पर Single Foot यूज करना है यहाँ पर Lace लगाने के लिए क्योंकि यहाँ पर जब अगर हम यह Double चलाते हैं तो मूती के उपर हमारा यह मूती वाली Lace के उपर यहां पर इस लाई नहीं चलती, यह foot बिल्कुल भी नहीं चलेगा, तो हमें यहां पर जब हम single लेंगे, तो यहां पर इस तरीके से आएगा, एक side, इस परकार का मैंने यहां पर यह foot लगाया हुआ है, तो आपने भी यहां पर single side वाला, single foot यूज़ करना है, इस चीह का आपक से complete करेंगे, करेंगे, पर भी नहीं है, चोटे कट में भी हमने यहां पर यह लेस अपनी कंप्लेट कर ली हैं अब हम इसको यहां पर इस तरीक से अटेच करते हैं ऐसे जैसे मैंने आपको बताया था इसी परकार बड़े वाला पीस हम उपर की साइड रखेंगे छोटे वाला सबसे नीचे और इसी सिलाई के उपर जिस से हमने लेस अटेच की थी इसी सिलाई के उपर सिलाई लगा लिते हैं अब हम जो पेंट पोला जो है हमारा यह वाला हमारा इस तरीक से आएगी मोरी इसकी इस साइड भी हम पहले लेस कम्प्लीट करेंगे फिर अटेच करेंगे बीच वाले दोनों पीस हमघे तिए रहता है यहां पर हम लेस लगा के फिर इस पीस को अटेच करेंगे यहां बोल, जाओ रखना, जाओ रहां और शेये खि 왁ढे भीज़ ज्ट टहां ग search पहला है? कि बहां जुट को अजी जा झाल कि चाल है कि तिर झाल न चाल है यहां पे भी हमने यह लेस कंप्लेट की है अब इस तरीके से पीछ रखेंगे जैसे हमने यहां पे यह अटेच किया था इसी प्रकार हम यहां पे अटेच करेंगे ध्यान रखनाय में सेंटर पॉइंट कर सेंटर पॉइंट हमारा आउट नहीं होना चाहिए इस परकार दोस्तों हमने लेस लगा कर यह तिन्नों पट्टी अपनी कंप्लेट कर लिए और बहुत ही सुंदर हमारा इडियान तयार हो रहा है अब रह जाती है हमारी नीचे की साइड की पट्टी यहां पर दोस्तों हमें पट्टी अटेच करनी है जू सवा इंच की मैंने दिखा थी यहां पर इस परकार से आईगी ऐसे और इसकी दोनों साइड हमें लेस कंप्लेट कर लिए हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे इस पट्टी में लेस लगाएंगे एक साइड से मैंने यहां पर आदा से पूना इंच का मार्जन रखते वे फोल्ड गया हुआ है तो इस साइड सबसे पहले हम लेस को कम्प्लेट कर लेते हैं लेस इस परकार रखेंगे नीचे की साइड और यहां पर इसको सिलाई से अटेक करें क्हांवे रखेंगे आ लेक साइड है अे है नीचे वोल साइड गया है अब आज है कि अज़े अब आज़े अज़े साथ कर दो आज़ें कर दो कि अज़े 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 एक साइड यहां पर मैंने यह लेश अटेच्च कर लिए अब हम इस पट्टी को इस परकार से फोल्ड कर लेते हैं और जहां पर मार्जन ज्यादा होता है उसको उस मार्जन को हम एक पैर का कर लेते हैं इस परकार से जब यह फोल्ड होगा तो आपको नजर आएगा सिर्फ एक पैर का यहां पर मार्जन अब हमने यह जो portion है हमारा इसको उल्टी side रखना है इस परकार उपर और जो margin हमने रखा है एक पैर का उसको यहाँ पे इस तरीके से रखते वे सिलाई लगानी है ऐसे यहाँ पे हम एक पैर चोड़ाई वाली सिलाई लगाएंगे जितना हमने margin रखा है हमने झार साहे हमार, कि दोला पाहँ प्राईों आपे हमारा वेक नीचे की साइड मोती होते हैं तो आपने बड़े ही द्यान से मसीन चलानी है यहां पर जल्दवाजी नहीं करनी है नहीं तो हमारी निगल तूट जाएगी इस परकार हमने यहां पर अटेच कर लिया है यह आप देख पा रहे होंगे हलके हलके हमारी यह मसीन ने टाप भी दिया है यह टाप कोई बात नहीं आने तो हम जब उपर से सिलाई लगाएंगे इस परकार तो तब इसको कंप्लीट करेंगे अच्छे से अब हमने क्या करना है यहां पर उपर से सिलाई लगाने के लिए अंदर की साइड जो सिलाई के बाद यह इधर मोती रहते हैं इनको तोड़ देना है कटिंग नहीं करनी है तोड़ ना है इस परकार तो जो हमारे बाहर निजर आएंगे मोती वो नहीं तोड़ना है जो अंदर की साइड आते हैं उन ही को तोड़ना है इस परकार दोस्तों अंदर की साइड के हमने जो अंदर की साइड हमारे मोती आते हैं यह वाले इस साइड यह हमने तोड लिया है कटिंग हम इसलिए नहीं करते हैं अगर हम कटिंग करते हैं तो धागा कट जाता है मोती जिस से मोती जिसमें मोती डले होते हैं और धागा कटने के बाद यह मोती हमारे निकलने शुरू हो जाते हैं तो आपने धागा एक्स्ट्रा इस साइड छोड़ना है और अब हम उपर से यहां पर इसको पलटते वे यहां पर आएगी इस परकार की मोरी हमारी यहां पर हम सिलाई लगाएंगे इस सिलाई के उपर हम यहां पर सिलाई कमप्लीट करेंगे अब हमारी सिलाई यहां पर आराम से चलेगी मुसीन ना कोई दिक्कत नहीं आएगी कि जैसे पहले हमने सिलाई में अटेज करते हुए इस पट्टी को हम अटेज कर रहे थे जब दिक्कत आई थी जब मैंने बोला था यहां पर टाप भी आएंगे तो आपने टाप नहीं देखने है सिलाई लगा लेनी है हलकेल के अराम से लेकिन अब हमने मोती तोड़ दिये हैं तो हमें यहां पर सिलाई में कोई भी दिक्कत नहीं आती है इस परकार दोस्तों हमने यहां पर अटेच कर लिए है लेस भी अटेच हो गई है और सभी जंगा हमारे बहुत सुन्दर यह डिजाइन कंप्लेट किया है अब रहती है हमारी नीचे की साइड की लेस इसके बाद हम नीचे की साइड की लेस लगाएंगे मैं आपको दिखाना चाहूँगा उल्टी साइड हमारी इस पर कारशे नजर आएगी है सबसे पहले बड़ी पट्टी फिर छोटी फिर सबसे छोटी नीचे की साइड एक इं लगाएंगे और उपर ये पट्टी रखते वे मोहरी रखते वे ऐसे सिलाई लगाएंगे इस परकार दोस्तो हमने पैंट पलाजो की मोरी का डिजाइन कम्पलीट कर लिया है अब हम यहां से साइड से सिलाई लगाएंगे जिकनी हमें मोरी रखनी होती है इस परकार रखेंगे और यहां पे सिलाई कम्पलीट करेंगे साइड़ की सिलाइ अमने आपे कम्प्लेट कर लिया है और इस परकार से हमारा प्रैंट पलाजो का यह डिजाइन कम्प्लेट हो गया है बहुत ही सुन्दर और यूनिक हमने यह डिजाइन त्यार किया है दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को सेर वे लाइक जरूर करें धन्यवाद दोस्तों